हैलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर अन्जु मैडम और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हरिवंशराय बच्चन जी की एक कविता जिसका शीर्षक है नीड़ का निर्माण फिर फिर। इस कविता को हम दो भागों में पढ़ेंगे। प्रथम भाग के अंतर्गत मैं कविता के जिन अंशों को पढ़ाऊंगी उसे मैं सबसे पहले आपको पढ़कर सुना दूंगी, फिर कठिन शब्दों के अर्थ को बताऊंगी और फिर प्रत्येक पंक्ति की मैं आपके सामने व्याख्या भी प्रस्तुत करूंगी। पाठ को आरंभ करने से पहले मैं सभी बच्चों से यह कहना चाहती हूँ कि बच्चों, आप सब मेरे द्वारा बताए गए कठिन शब्दों के अर्थों को, प्रत्येक पंक्ति की व्याख्या को इस वीडियो को देखने के बाद कॉपी में ज़रूर लिखें। अपने लिखने का अभ्यास बनाए रखें। पढ़ने के साथ साथ लिखना अत्यंत आवश्यक है। साथ ही मैं यह भी बताना चाहूँगी कि जिन बच्चों ने रैदास के पद पाठ का वीडियो नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर मैंने रैदास के पद का जितने वीडियो हैं सभी का लिंक मैंने दे रखा है। इसके साथ ही साथ कवि रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा लिखित कविता आत्मत्राण कविता पर भी मैंने जो वीडियो बनाया है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। प्रश्न उत्तर चर्चा को आप अवश्य देखें क्योंकि यह आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो बिना देर किए आरंभ कर रही हूँ आज का यह पाठ। नीड़ का निर्माण फिर फिर। कवि कौन है? हरिवंशराय बच्चन। नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। बह उठी आंधी की नभ में छा गया सहसा अंधेरा, धूलि धूसर बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा। रात सा दिन हो गया फिर रात आई और काली, लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा। रात के उत्पात भय से भीत जन जन भीत कनकन, किंतु प्राची से उषा की मोहिनी मुस्कान फिर फिर। नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। बह चले झोंके की कांपे भीम काया वान भूधर, जड़ समेत उखड़ पुखड़ कर गिर पड़े टूटे बिटब्बर। हाय तिनको से विनिर्मित घोंसलों पर क्या न बीती, डगमगाए जबकि कंकड़ ईंट पत्थर के महल पर।
बोल आशा के विहंगम किस जगह पर तू छिपा था, जो गगन पर चढ़ उठाता, गर्व से निज बख्श फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। तो आज हम लोग कविता के इतने ही अंश को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए, नीड़ का निर्माण फिर फिर प्रथम भाग के अंतर्गत कविता के जिन अंशों को मैंने आपको पढ़कर सुनाया है, उनमें जो कठिन शब्द आए हैं उनके अर्थ को भी आप एक बार देख लें। नीड़ का निर्माण फिर फिर, हरिवंशराय बच्चन, भाग एक। नीड़ का निर्माण फिर फिर, कठिन शब्दों के अर्थ। नीड़ यानी घोंसला, निर्माण यानी बनाना, नेह यानी प्रेम, आह्वान माने पुकार या बुलावा, आंधी यानी तेज हवा, नभ यानी आकाश, सहसा माने अचानक, धूली धूसर यानी धूल से सना, इसको धूसर रंग, ग्रे रंग कहते हैं, भूमि यानी धरती, रात, निशा यानी रात। देखिए, भूमि यानी धरती, निशा का अर्थ है रात। उत्पात यानी विपत्त सूचक आकस्मिक घटना। उत्पात का अर्थ क्या हुआ? विपत्त सूचक माने अचानक से विपत्तिजनक कोई घटना घटती है, उसको कह रहे हैं उत्पात। भीत यानी डरना, जन मनुष्य प्राणी। प्राची का अर्थ है पूर्व, उषा प्रातःकालीन को कहा गया है, प्रातःकालीन सूर्य। मोहिनी, मोहिनी ने मोहित करने वाली, सुंदर। भीम विशाल, जैसे हम लोग महाभारत में भीम के बारे में जानते हैं, उसका विशाल का चेहरा था ना, तो यहाँ भीम का अर्थ है विशाल। काया यानी देह, भूधर यानी पर्वत पहाड़ को कहा गया है। विटप यानी पेड़, विनिर्मित यानी बना हुआ, विहंगम यानी पक्षी, गगन यानी आसमान, गर्व यानी अभिमान, यहाँ अभिमान के साथ स्वाभिमान ज़्यादा अच्छा लगेगा, स्वाभिमान गौरव। और निज यानी अपना, वक्ष यानी हृदय। तो ये हैं कठिन शब्दों के अर्थ। इसे आप खूब ध्यान से सुने होंगे और मेरा पढ़ाया जब समाप्त हो जाएगा आप उसके बाद फिर से एक बार इसे सुन करके अपने कॉपी में अवश्य लिखेंगे, यह मैं आपसे उम्मीद रखती हूँ। चलिए, चलिए अब पंक्ति के अर्थ को मैं आपको बारी बारी से समझा रही हूँ। यह कविता हरिवंश राय बच्चन जी ने लिखा है। इस कविता में उनका आशावादी दृष्टिकोण, आस्थावादी दृष्टिकोण अभिव्यक्त हुआ है। तो आशावादी दृष्टिकोण और आस्थावादी दृष्टिकोण से हम क्या समझते हैं, इसे आप एक बार जानें। देखिए, जैसे होता है कि जीवन में कभी-कभी कुछ घटनाएँ घट जाती है तो हम निराश हो जाते हैं, जीना छोड़ देते हैं, हार मान लेते हैं। लेकिन कवि ने यहाँ पर हमें यह प्रेरणा दी है कि हमें हार नहीं मानना है, हमें जीवन में कभी रुकना नहीं है, हमें जीवन में आ, आगे बढ़ना है, हमें निराश होने की आवश्यकता नहीं है, हमें अपने मन में आशा यानी उम्मीद को हमेशा बनाए रखना है, उम्मीद की किरण को हमेशा प्रज्वलित रखना है, उसे बुझने नहीं देना है। यही है आशावादी दृष्टिकोण, आस्थावादी दृष्टिकोण, जहाँ हम किसी वस्तु में, जहाँ हम जीवन के प्रति, समाज के प्रति हम अपनी आस्था रखते हैं, विश्वास रखते हैं कि हाँ, जब हमने ठाना है कुछ करने की तो वह अवश्य होगा। मनुष्य इसी विश्वास के सहारे ही जीवन में आगे बढ़ता है। तो यहाँ पर आरंभ में ही देखिए क्या कहा है, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। नीड़ यानी घोंसला, निर्माण यानी बनाना। आपने देखा होगा कि पक्षी जो होते हैं उनका घोंसला अगर टूट जाता है तो वो हार नहीं मानते हैं, वे घोंसला बनाना छोड़ते नहीं हैं, बल्कि उनका घोंसला जो है हर बार बनता है। जितनी बार उसका घोंसला टूटता है उसका घोंसला उतनी बार ही बनता है। नेह का आह्वान फिर फिर, नेह यानी प्रेम। क्यों घोंसला बनाया जा रहा है? क्योंकि जब हम कुछ निर्माण करते हैं, निर्माण में हमारा प्रेम जुड़ा होता है, हमारा नेह जुड़ा होता है। यह नेह की पुकार है, यह प्रेम की पुकार है। इस संसार में हम क्यों जीवन जीते हैं? क्योंकि संसार से हमें प्रेम है, संसार से लगाव है, तभी हम इस संसार में जीवन जीते हैं। यही तो आस्थावादी दृष्टिकोण है, यही तो आशावादी दृष्टिकोण है। तो यहाँ पर कवि की जो इसी दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति हुई है कि नीड़ का निर्माण फिर फिर, कि घोंसला टूट जाने पर उसे बार बार बनाया जाता है, यानी यह मनुष्य की सृजनात्मक शक्ति का प्रतीक है। घोंसला पक्षी की सृजनात्मक शक्ति का प्रतीक है, लेकिन उसके द्वारा किसे बतलाया गया? मनुष्य की ओर इशारा किया गया कि मनुष्य के अंदर भी सृजन करने की शक्ति है, सृजनात्मक शक्ति है। उसके प्रतीक के रूप में इस कविता को प्रस्तुत किया गया है। बह उठी आंधी की नभ में छा गया सहसा अंधेरा, धूलि धूसर बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा। कवि ने यहाँ पर एक उदाहरण से समझाया है कि किस प्रकार मनुष्य के जीवन में विपदाएँ आती हैं। मनुष्य हार मान लेता है, लेकिन उसके हृदय में छिपा हुआ उम्मीद की किरण उसे निराशा से बाहर निकालती है। तो ये प्राकृतिक विपदा के द्वारा उन्होंने जो समझाया है वो है आंधी का उदाहरण दिया है कि बह उठी आंधी की नब में। हमने देखा है अक्सर कि आसमान में अचानक आंधी आ बह उठती है, छा गया सहसा अंधेरा, और आंधी के बहने से चारों तरफ जो है अचानक अंधकार छा जाता है। धूली धूसर बादलों ने, जब आंधी चलती है तो अपने साथ धूल कण को लेकर चलती है ना, जिससे हवा कैसा हो जाता है, धूल धूसर हो जाता है। भूमि को इस भांति घेरा और पूरी संपूर्ण पृथ्वी यानी संपूर्ण जमीन, संपूर्ण धरती को चारों तरफ से वो घेर लेती है। वो जो धूल कण होता है, धूली धूसर बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा। और जब हवा चलती है तो अपने साथ धूल कण को लेकर चलती है और धूल कण से युक्त जो हवा होती है वह क्या करती है, पूरे ज़मीन को, धरती को घेर लेती है। तो बादल क्यों कहा गया है? क्योंकि जब आंधी चलती है तो हमने देखा है कि आसमान के जो बादल होते हैं वो पूरे पृथ्वी पर मानो छा जाते हैं। बादल कहीं एक जगह होता है लेकिन हवा के झोंके से वह बादल पूरे पृथ्वी को घेर लेता है। तो हवा तो चलती ही है, उसके साथ धूल धूसर बादल, हवा तो बाद, हवा में भी धूल कण है और बादल भी धूल से भरा हुआ है, धूसर रंग का है। बादल धूसर रंग का क्यों है? क्योंकि उसमें पानी भरा हुआ है। रात सा दिन हो गया, फिर रात आई और काली, लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा। तो कवि कहते हैं कि जब इस तरह की तेज आंधी चलती है, पूरा आसमान काले बादलों से भर जाता है, तो महसूस होता है कि रात सा दिन हो गया। ये दिन किसमें बदल जाता है? रात के समान हो जाता है, क्योंकि पूरे आसमान में काले बादल छा गए हैं। काले बादल के छाने से सूर्य की रोशनी तो दिखाई देती नहीं है, इसलिए रात कैसा दिन किस तरह हो गया, रात के समान हो गया। फिर रात आई और काली, और इस दिन के समाप्ति के बाद जब रात आती है तो रात और भी भयंकर लगती है और काली लगती है। लग रहा था अब न होगा इस निशा का फिर सवेरा। और ऐसा प्रतीत होता है कि इस रात्रि का अब अंत नहीं होगा। ये जो भयंकर काली रात है, ये काली रात जो है हमेशा ही रह जाएगी और सुबह कभी नहीं होगी। माने हम सभी के मन में निराशा घर कर लेती है।
रात के उत्पात भय से भीत जन जन भीत कनकन। अब रात्रि के समय ये अचानक जो विपदा आ गई, ये जो आकस्मिक घटना घट गई कि पूरा जो है ब्रह्मांड का ये पृथ्वी का ये आंधियों से बादलों से घिर गया, तो इससे क्या हो गया है? भीत जन जन, प्रत्येक व्यक्ति भयभीत है। भीत कनकन, प्रकृति का प्रत्येक कण कण भयभीत है। किंतु प्राची से उषा की मोहिनी मुस्कान फिर फिर। लेकिन होता क्या है, जैसे ही रात बीतती है, सुबह होती है, एकदम प्रातः काल पूर्व दिशा की तरफ से हमें सूर्य की किरण जो है दिखलाई देती है। ये जो प्रातःकालीन सूर्य किस को क्या कहते हैं? उषा कहते हैं। लालिमा युक्त सूर्य की किरणें जो है प्राची यानी पूर्व दिशा से उदित हो उठती है, जिसकी मोहिनी मुस्कान यानी मन को मधुर लगने वाली, सुंदर लगने वाली मुस्कान हमारा मन मोह लेती है, हमारे मन में उम्मीद जगा देती है कि आंधी छट गई, बादल छट गया, आंधी समाप्त हो गई। नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। पुनः कवि उसी बात को दोहराते हैं कि नीड़ का निर्माण फिर फिर, घोंसला टूटने पर पक्षी फिर से उसे बनाता है, उसका सृजन करता है, बार बार करता है, क्योंकि उस घोंसले के साथ उसका लगाव है। वैसे ही हम मनुष्य को भी अपने जीवन में आने वाली विपत्तियों से हारना नहीं है। वे हमें जितना भी तोड़ के रख दे, हम फिर गिर के उठेंगे और आगे बढ़ेंगे। बह चले झोंके की कांपे भीम काया वान भूधर, जड़ समेत उखड़ पुखड़ कर गिर पड़े टूटे बिटब्बर। हाय तिनको से विनिर्मित घोंसलों पर क्या न बीती। देखिए यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि जब आंधी आई तो क्या हुआ था। बह चले झोंके यानी हवा के झोंके जब चले, तेज हवा के झोंके जब चलते हैं, कांपे भीम कायावान भूधर, बड़े बड़े पर्वत पहाड़, जो विशाल काय पर्वत पहाड़, भीम कायावान बड़े विशाल काय देह वाले पर्वत पहाड़ क्या कांप उठे, जड़ समेत उखड़ पुखड़ कर गिर पड़े टूटे बिटप। जिसके कारण हम लोग क्या देखते हैं, आंधियों के कारण बड़े बड़े पेड़ पौधे भी क्या होते हैं, जड़ समेत उखड़ कर गिर जाते हैं।
माने उसकी टहनियाँ नहीं टूटती, वो जड़ के साथ ही उखड़ कर गिर जाते हैं। हाय तिनको से विनिर्मित घोंसलों पर क्या न बीती। तो कवि कहते हैं, जिस तेज आंधी में विशाल काय पर्वत कांप उठे, जिस तेज आंधी में बड़े बड़े पेड़ जड़ समेत उखड़ कर रह गए, तो ऐसे आंधी में तिनकों से बना हुआ वह छोटा सा घोंसला, उसकी स्थिति सोचिए कि वो इस, उस घोंसले की क्या स्थिति रही होगी। वह तो टूट कर चकनाचूर हो गया होगा, उसके तिनके बिखर गए होंगे, कितनी दयनीय स्थिति होगी। यहाँ पर समाज के कमज़ोर वर्ग की तरफ, गरीब वर्ग की तरफ भी इशारा है कि जब मुसीबतें आती हैं तो गरीबों की स्थिति ऐसी हो जाती है, लेकिन कवि ने हार मानने को मना किया है। डगमगाए जबकि कंकड़ ईंट पत्थर के महल पर। और इतना ही नहीं, ये तो तिनकों की बात थी, बड़े बड़े ईंट पत्थर से बने डगमगाए जबकि कंकड़ ईंट पत्थर के महल पर। तो यहाँ पर कवि ने तिनकों की बात कही कि तिनकों से बना घोंसला जो था वह बिखर कर रह गया, तो कंकड़ और ईंट पत्थर के बने हुए महल भी तो डगमगा गए थे इस आंधी में। यानी समाज में रहने वाले हर वर्ग, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, सब पर जब मुसीबत आती है तो हर किसी की स्थिति जो होती है वो दयनीय हो जाती है। यानी जब अमीर वर्ग पर की स्थिति दयनीय हो जाती है तो जो गरीब वर्ग है उसकी हालत का कहना ही क्या है। बोल आशा के विहंगम किस जगह पर तू छिपा था, जो गगन पर चढ़ उड़ा उठाता गर्व से। बोल आशा के विहंगम किस जगह पर तू छिपा था, जो गगन पर चढ़ उठाता गर्व से निज वक्ष फिर फिर। कवि कहते हैं कि इतने मुसीबतों के आने के बाद, इतने सारे भयंकर परिस्थितियों का सामना करने के बाद भी मनुष्य के हृदय में उम्मीद, आशा रूपी पक्षी विराजमान होता ही है, उसे होना ही चाहिए। और यहाँ पर जैसे उदाहरण उन्होंने घोंसला का पहले दिया है कि पक्षी जो है घोंसला का निर्माण करता है, वह घोंसला टूट भी जाए आंधी से तो फिर पक्षी क्या करता है, एक नई उम्मीद से फिर तिनका को लेकर के घोंसला बनाने में लग जाता है। तो ये चिड़िया या पक्षी किसका प्रतीक है? उम्मीद का प्रतीक है। पक्षी जो है ये हमारे उम्मीद का पक्षी है, आशा रूपी पक्षी है। तो इसलिए यहाँ कहा गया बोल आशा के विहंगम, यानी आशा रूपी पक्षी जो है वह किस जगह पर तू छिपा था, ये हमारे हृदय में किस जगह पर था हमें तो पता ही नहीं था।
जो गगन पर चढ़ उड़ा उठाता गर्व से निज बख्श फिर फिर, जिसके कारण ही हम पुनः एक नई तैयारी के साथ आसमान की ऊंचाइयों को छूने की चेष्टा करते हैं, गर्व के साथ आगे बढ़ते हैं। जैसे पक्षी तिनका को लेकर के आसमान में एक ऊंचाई पर पहुंचता है, ऊंचाई तक उड़ता है, ठीक उसी तरह से हम मनुष्य के हृदय में भी जो आशा रूपी पक्षी है, उस पक्षी के कारण, उस उम्मीद के कारण हम पुनः तरक्की के पथ पर, यानी गगन किसका प्रतीक है? तरक्की का प्रतीक है, तरक्की के पथ पर अग्रसर होते हैं। किस प्रकार? गर्व के साथ। नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। और इस प्रकार कवि ने पुनः हमें यह बताया है कि हमें जीवन में कभी हार मानना नहीं चाहिए। जिस प्रकार पक्षी जो है घोंसले के बिखर जाने पर पुनः घोंसला के निर्माण के में लग जाता है, ठीक वैसे ही हमें भी परिस्थितियाँ जितना भी हमें तोड़ दे, हमें मरोड़ दे, लेकिन हमें गिरा दे, लेकिन हम उस परिस्थितियों से हार नहीं मानेंगे। हम अपने हृदय में उम्मीद की ज्योति, उम्मीद की किरण को जलाए रखेंगे और जीवन में आगे बढ़ते रहेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि नीड़ का निर्माण फिर फिर कविता के जिन अंशों को मैंने आज आप लोगों के सामने पढ़ाया है, समझाया है, कठिन शब्दों के अर्थ को बतलाया है, उसे आपने भलीभांति समझ लिया होगा। तो वीडियो को शेयर अवश्य करें अपने सभी मित्रों में, दोस्तों में। साथ ही साथ वीडियो को लाइक तो अवश्य करें। जिन बच्चों को अगर कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न टाइप करके मुझ तक भेजें, मैं आपके प्रश्नों का जवाब अवश्य दूंगी। मिलती हूँ नीड़ का निर्माण फिर फिर कविता के दूसरे भाग में। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। एक बात और कहना चाहूँगी, जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको मिल सके। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।